और एक बड़ी खबर इस वक्त आ रही है आपको उता देंगे बड़ी खबर अब योई मिल रही है गोरखपुर में बूत संक्या 386 पर एबियम मशीन खराब हो गई है खुटभार प्रात्मिक विद्जाले का ये पोलिंग भूत है मदान केंद्रे एबियम खराब हो गई है मतदाता इससे परिशान है मामला है भूत संक्या 386 पर एबियम खराब होने इस जाहर सी बात है का परिशान होंगे 306 नंबर का बूत है जहां पर ये एबियम मशीन खराब हो गई है और उसके चलते खुटभार का प्रात्मिक विद्जाले का मतदान केंद्रे हां लोग परिशान हुए मतदाता परिशान हुए और हमारे साथ लगातार हम एके मिश्रा जी बने हुए हिंदी खबर के राजनतिक सराकार आप स्टूडियो में मौझूद हैं तो एके मिश्रा जी ये मतदान प्रतीशत की अगर हम बात करें अभी चर्चा आधी भी रह गई थी ये कि मतदाता अगर नहीं चाहेगा कि उसे बहुत बड़ा बदलाव यहां पर चाहिए है तो वो यहां निकल कर मतदान नहीं करेगा इसलिए मत प्रतीशत कम भी रह सकता है और कम रहने का मतलब क्या यही लगाया जाए नहीं देखिए अच्छे मैं आपको थोड़ा सा इंडेफ्ट डैनामिक्स की मैं बात करो नॉर्मली ऐसी बाते नहीं होती है देखिए दो कॉंसेप्ट होते हैं दो टर्मिनलोजी होती है एक होता है पॉलेटिकल क्यूज और द है कि हाँ भाई आप घर से निकलो यानि आपके क्यूज को एक्शन में बदलना लोग घर से निकले सरकों पर आए वोटिंग दे के दिन जो है जाकर के वोट वहां पर दें अब देखिए अगर मुद्दे और सारी चीजे बहुत स्ट्रॉंग है तो जो साइकोलोजी होती है वोटस कि होता है और बड़े जोर शोर से वह पूरे लेक्शन से में पर्टिसिपेट करता है और इसी लिए देखिए दोह जार 14 का जैसे ख से उलक्शन था यूपी election था, वहाँ पे चाहे बदलाओ रहा हो, चाहे development रहा हो, चाहे fight against corruption रहा हो, यह जो क्यूज थे इतने strong political trigger में बगल गए कि पूरी की पूरी public जो है change के लिए या अपनी चीजों को पूरा करने के लिए अपने उद्देशों को political तरीके से पूरा करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में जो है जाकर कि उन्होंने वोट दिया, इसलिए आप देखें कि 70%, 50%, 80%, 85% तक जो है वोट वहाँ पे हुआ है, अब देखें यहाँ पे क्यों अगर वोट पर वोटिंग जो है वो एवरेज चला जाता है 50%, 70%, उसका नतीजा कुछ भी हो सकता है फिर तो क्योंकि जो बारा या परसंट सत्रा या हम जितना भी परसंट बान लिए, उस परसंटेज में किस तरह के मतदाता जादा रहे होंगे, किसने किसको वोट किया होगा, इसके नतीज हुए है, वो जाते हैं, तो वहाँ पर आपका जो है, वोट परसंट 50% एवरेज जाता है, लेकिन जब 70%, 75%, 80% जाता है, तो वोटर का अगर आप क्लसिफिकेशन करिए, तो टायर वन में आते हैं, जो पार्टी के डायरेक्ट मेंबर हैं, टायर टू में वो आते हैं, जो पा प्रेसाल इनक्टिव रहेंगे, पूरे टाइम इनक्टिव रहेंगे, लेकिन जब वोट के टाइम पर महौल बनता है तो वो जागते हैं और सोचते हैं कि है भाई हमें अपना वोट देना चाहिए। और वो जा खरके and trigger होते हैं तो सारे टायर 1, 2, 3, 4 के जो भी classification हमने आपको बताया है voter के सब जो है active हो जाते हैं और तभी ये vote percent आपका पचातर 80% पर जाता है तो अगर ये traditional voting होगी 50%, 55%, 60% का जाएगा तो यहाँ पे जो party के टायर 1 और टायर 2 के voter है major उनी के कारण ये होते हैं जो 50%, 55% तक cover कर लेते हैं तो इसमें result भी traditional जाएगा सर अब result tradition क्या होगा traditional result ही होगा कि 2014 के पहले आप देखिए फूलपूर में क्या होता था समाजवादी party जीतती थी margin कितना होता था जो विक्तली करता था जो जीता था और जो second number पे आता था मुश्किल से 2-4% का vote margin होता था गोरकपूर में आप देखेंगे तो यह margin बहुत जबर्जस्त रहा है उसका reason है गोरकपूर की situation आप analysis करिए गोरकपूर अगर आप जाईए और दूरदराज के इलाकों में जाईए तो योगी आदितिनाथ कोई काम हो या ना हो लेकिन तब भी लोगों से मिलने जाते हैं दूरदराज के गाउँ में लोगों से मिलना इन सब day-to-day activities से एक political bonding डेवलप होती है आपके candidate party और आपके voters में public के बीच में लगातार 20 सालों से 25 सालों से वो ऐसा काम कर रहे हैं तब मैं बोलता हूं कि योगी आदितनाथ या इस तरह के candidate अगर निर्दली भी खड़े हो जाएंगे तो लहर का उनके उपर कोई असर नहीं पड़ेगा वो जिद जाएंगे फूलपूर में देखें बीजेपी की कोई bonding नहीं रही है इनको बीजेपी का फूलपूर में इस बार अगर बॉंडिंग इतनी जवर्जस रही होती तो उनका लोकल लीडर होता कोई लोकल लीडर है इन्हीं चुनाव से क्यों लीडर ले आए तो मौर्या जी के बाद फूल फूलपूर के लिए बीजेपी के लिए मुझे डाउट लग रहा है ट्रिशनल गया तो वही दो चार परसन का मार्णी नोगा सपा बसपा जीते ही ठीक हमारे संबाता लखनों से इस वक्त हमारे साथ सीधर जुड़ रहे हैं हम लालचन के पास चलेंगे लालचन क्या स्थि होती है इस वक्त ओवराल वोटिंग परसेंटेंज हम देखें आप लखनों में माहौल क्या देख पा रहे हैं उत्तरप्रदेश के अलग-अलग इलाकों से क्या खबर हैं गुरकपूर फूलपूर से क्या खबर है क्या रुजहान है वहां मत दाता हूंगा जिस तरीके से लगातार 7 मजे से चुनाओ का मद्दान शुरू हुआ है लेकिन वह उससा नहीं देखने को मिला है जो होना चाहिए कहीं न कहीं जो चुनाओ है उसको कहीं न कहीं लोग जो है या तो संद्रेमान रहे हैं चुट्टी का दिन इसलिए उसलिए काफी संक्यम न तो फूलपूर में भी 12-20 पसंद ही अभी मद्दान हुआ तो कहीं न कहीं जो लोगों में उस्सा वो कहीं कहीं ने अभी धीमत दिखाई दे रहा है और जो उस्सा होना चाहिए वह नहीं हो रहा है क्योंकि अगर देखा जाए तो यह चुनाव बहुत ही अहम माना जा रहा था अच्छा परसंटेज जा रहा था क्योंकि लोगी आधितनाथ नहीं भी कहीं जन सभाएं की लोगों को लुभाने की कोशिद भी कि वहीं अखले शियादों की पास करें शपा जो जिस तरह के सपा बसपाद में गट बंधन किया और इसके बाद जन सभाएं की लेकिन कहीं न चाहिए तक निकल के नहीं आया है इसाथ कई वाजय हो सकती है चुटी कि दिन है तो परफुष रहा था मिश्रा जी जो वोटिंग परसंटेज जो भी रहेगा अगर ज्यादा नहीं होता है क्योंकि अक्सर देखा ये गया है कि जब anti-incombensive factor की हम बात करते हैं या बहुत जारा जनता अगर घर से नहीं निकलती मद्दान करने के लिए तो ये माना जाता है कि बदलाव का कोई मूड जनता का है नहीं लेकिन ये कैसे तैह हो कि बाकी के जो percentage वोट का 12, 15, 20 जो भी प्रति करें तो जो percentage अब तक आया है इसे फूल पुर का है वो बारात दसमलों 20% फीजदी मद्दान हुआ है और गोरफपुर का जो है वो 16, 80 फीजदी मद्दान हुआ है अगर टोटल आग की बात करते तो 14, 45 के आज पास जो percentage निकल के आ रहा है दोनों का तो इस तरीके से आ रहा निकले हैं लोग वो कहें ने कहीं यह कुछ अभी बदलाओ की मुड़ में नहीं सिर्फ उनका मद्दान गया है तो जो ऐसे लोग होते जो बदलाओ चाते वह कापी संख्या में निकलते लोग और या फूल पूर के वारे में कुछ कहा जा सकता है क्या हवा है क्योंकि हमने देखा कि बीजेपी की गोरकपुर की तरह फूल पूर जो है वो ट्रडिशनल स्वीट बीजेपी की रहे नहीं तो वहां किस तरह की अंदासे लगा सकते हैं कि वहां पर मद्दान चल आ है बहुत ही दीमा चल लोग निकल ले रहे हैं कहीं न कहीं जो जो बदला नजरिया दिख रहा था वह ने दिख रहा है क्योंकि यह कहा जा रहा था कि परसेंटर अच्छा जाएगा जिस तरीके हुई है और जहीं शिवात है कि इसको 2019 का जो चुना होना है उसको भी लेकर देखा जा रहा था लेकिन वह अभी तक वह समी करन नहीं बन पाए है जो बनने चाहिए थे क्योंकि जाहीं से बाता है कि सब की नजर पूरे देश की नजर आज जो दो सबाद लोग सबाद के जो सपा और बसपा का गट बंदान है बीजेपी का मुकाबला है तो वो चीज अभी निकल के नहीं सामने है कहीं जो अभी बदलाव जो होना चुह था वो भी देख परने को नहीं मिला है ठीक है लाल चन बने रही है हमारे साथ लोटिंग है मिश्रा जी ये अभी जैसे हम बात कर रहे थे चर्चा हमारी हुई थी आपकी मेरी कि ये जैसे लाल चन नहीं बताया कि प्रतिष्ठा का सवाल है हम सुन रहे हैं प्रतिष्ठा का सवाल है लेकिन क्या ये वाकई आंकलन और रननीती क्या कहती है क्या वाकई प्रतिष्ठा का सवाल है या इन सीटों को खोने मे कोई गुरेज नहीं है आपको बताता हूं इस्पेसली बीजेपी के लिए अगर देखेंगे एक सिक्षे के दो पहलू में बीजेपी ने सेंटरल में और स्टेट में लगबक सारे स्टेट में गौवर्मेंट बना लिया है तो बीजेपी के लिए कोई प्रतिस्था का सवाल न ने ने मैं बता रहा हूं यह प्रतिस्था का सवाल किन के लिए है सर यह प्रतिस्था का सवाल केवल अपने सीम और डिप्टी सीम जी के लिए है योगी अधितनाथ और मौर्या जी के लिए यह प्रतिस्था का सवाल है उसका रीजन है क्योंकि भाई देखे आपका एक साल ह अगर हार गया तो सीधे इमेज जो डेमेज होगी वो इन दोनों लोगों की डेमेज होगी तो प्रतिस्था का वो नहीं है बिपक्ष की कोई भी seat नहीं है या हार गया गोर्मेंट नहीं है तो थोड़ा सा एक तो यह है कि प्रचंड गर्मी के बाद जेट और इन सब महीने के बाद थोड़ा सा बूदा बारी हो जाती है तो आदमी राहत की सांस लेता है तो अगर वो इलेक्शन जीत गए तो उनके अंदर एक खुशी की लहर जो है दोर जाती है सुरिंदर राजपुट जी हिंदी ख़बर में आपका स्वागत है और मतदान चल रहा है प्रतिशत बहुत कम है अभी तक आप लोगों का क्या विश्वास है क्या आखलान है परस्थितियां क्या कहती है आपके अनुसार देखिए दो बाते बड़ी स्पस्थ हैं मेरा एक तो आपके मातजनते मतदाताओं से नुरोज है कि सौप प्रतिशत मतदान करें और उसके बाद ही जलपान या खाना खाए एक बाद क्योंकि जब तक लोग संत्र में भारी मतदान नहीं होगा हर सक्ष की लोग संत्र में भ प्रतिश्टय का सवाल नहीं है यह जंता की प्रतिश्टय का सवाल है और यहां पर कुछ भी हो हमारा पूरा विश्वात है कि लोग संत्र जीते गा और विपक्षी दल कहीं मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं और हमें जीत की अप्री संभाबना है ठीक है लेकिन इसे लेकर आप खुद इस बात को मान रहें कि जो वोटिंग परसेंटेज है वो फॉर्ट चेंज तो नहीं है अभी तरह देखिए इसको लेकर करके हैं बहुत इस पर शुरूप से हम मत्दाताओं से अपील जरूर करेंगे कि सौपर सिसत मत्दान की ओर बढ़ कहीं कॉंग्रेस या सफ़ा अपने आपको फाइट में मानेंगी आप और हम लजूमी नहीं हैं और इसी लोग संत्र की खूर्टी है कि हमारे यहां की अब तक की हिंदोस्तान की सर्वोच चिने का श्रिमत इंद्रा गांधी जी भी चुनाओ हार गई थी और इसी गोरकपु क्रिए कुछ दिबेजीowan के परप्रक्यासी को इसी गोरकपुर ने जिताया था लोग संत्र मैं कुछ भी संबल है लोग शाही को आप कुछ जब कई यह लोग संत्र अपने मद्दाताओं से मजबूत होता है नेकाओं मजबूत नहीं होता है तो क्या कहेंगे गोरखपुर फूरपुर की मददाताओं से क्या कहेंगे आप क्योंकि सरकार के लिए तो मतलब उनकी नजरों में सरकार का गाम सैटिस्ट्रेक्ट्री है या विपक्ष कुछ गिनाएगा क्या मुद्दिन बहुत इस पस्चरूप से विपक्ष सरकार की नातामिया गिना चुका है आज की जिट में मतदान का पर्व है इस मतदान के पर्व में परचड़के हिस्साले 100% अपनी भागेदारी सुनिक्षित करें और कुछित प्रत्याशी को जिता है ऐसा मेरा मानना है ठीक है बहुत शुक्री आपना कीमती समय हिंदी ख़बर को देने के लिए सुरेंद राजपूत साहब नेता कॉंग्रे साब का धन्यवाद हम से जुड़ने के लिए एक एमिश्रा जी ये सिर्फ एक सान्तों ना देने वाली बात है फाइट क्या देख पा रहा है गोरगप जी जीतती रहती है और confident होता है ना number one या number two पे भी तो दाहर के बोलते हैं जी हमी जीते हैंगे हमी फिर ऐसी अपील नहीं करते हैं कि आप मतलब लोगतंत रहे हैं यह है वो जो सुरेंदर राजपूत जी बोल रहे थे बात यहां dynamics और strategy के analysis की है मैंने आपको at the beginning जब मैं आ प्रतिस्था का सवाल यह individual प्रतिस्था का सवाल है योगी जी के लिए उनकी अपनी प्रतिस्था का सवाल है और मौर्या जी के लिए अपनी प्रतिस्था का सवाल है बीजेपी national party के लिए ठीक है प्रतिस्था का सवाल है लेकिन वह बहुत ज्यादा by elections को ध्यान नहीं देत यह लंबी कूद लेने के लिए आपको दो कदम पीछा चलना पड़ता है तो यह बीजेपी की स्टेटजी रही है कि ठीक है दो चार जो बाइलेक्शन होते हैं वह आप हार जाएए अच्छा दूसरा चीज है विपक्ष के लिए यह बड़ा इंपोर्टेंट होता है वह इसलिए होता है कि जहां विपक्ष एकदम से मुर्जाया हुआ है उसका मनोबल डाउन है यह उनको थोड़ा सा संजीवनी की तरह काम करता है तो इसलिए विपक्ष बहुत एक्टिव रहता है बाइलेक्शन में और उसको वह परसेप्शन ऐसे डे किश्रा जी हमसे जुड़ने के लिए अपना कीमदी समय में देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो सवाल यह है कि यह आज शाम पांच वे तक आप इंतिजार कीजिए मकदान प्रतिशत क्या रहता है नतीजे के लिए 14 मार्च का इंतिजार रहेगा लेकिन आज स्थिति राजनितिक सलाकार और जो भी विशलेशक हैं वो इस पर क्या कहेंगे हिंदी खबर पर यह आपको अबडेट हम देते रहेंगे फिलहाल वक्तिक ब्रीक का है नमस्कार